हमें पता चलता है कि जो फैकल्टी की इलेक्शंस हो रही हैं सेनेट की, यहाँ पे लॉ ऑडिटोरियम में हो रही थी, तो वाइस चांसलर वहाँ पे वोटिंग डालने आ रहे हैं। तो हमारा गुस्सा ये था कि जब 20 दिन हमें हो गए हैं बैठे हुए दिन रात, उनके ऑफिस के बाहर बैठे हैं, उनके घर को मार्चेस कर चुके हैं, और उसके बाद भी एक बार भी वाइस चांसलर ने आके मतलब पूछा तक नहीं, पूछना छोड़ो, इंडोर मीटिंग्स में भी कभी नहीं आए ये। तो आज वोटिंग डालना इतना ज़रूरी हो गया कि वहाँ पे हमें पता पहुँच रहे हैं, तो हम 10-15 स्टूडेंट्स वहाँ पे पहुँचे। हमने वाइस चांसलर जैसे ही आए, गाड़ी से उतरे, हमने उनके खिलाफ नारेबाजी शुरू की।
जब पंजाब यूनिवर्सिटी में फ़ीस हाइक हुआ, 500% से लेके 1100% तक फ़ीस हाइक बढ़ा, वो गवर्नमेंट की पॉलिसी है फ़ीस बढ़ाओ, लेकिन स्टूडेंट प्रेशर की वजह से जो टीचर्स और, और लोग इलेक्टेड हैं, नॉमिनेटेड हैं, उन्होंने उस एजेंडा का बाद में विरोध किया और वो फ़ीस हाइक जो है वो वापस हुआ। पंजाब यूनिवर्सिटी में गर्ल्स बॉयज़ हॉस्टल 24 आवर्स खुले थे, गर्ल्स हॉस्टल नहीं खुले थे, वो रात को बंद हो जाते थे। तो उसके खिलाफ जो स्ट्रगल चला वो भी फिर सेनेट में जाके मेजोरिटी सेनेट मेंबर्स ने पास किया, जबकि वाइस चांसलर जो RSS से हैं वो इसके सख्त खिलाफ थे कि लड़कियां जो हॉस्टल से नहीं निकलनी चाहिए रात को, तो वो अपना BJP का एजेंडा पास नहीं कर पाए। इस तरह से बार बार जो है BJP या रूलिंग पार्टी अपना एजेंडा सेनेट के वजह वजह से पास नहीं कर पाती थी। और हर सरकार की ये पॉलिसी रही है कि एजुकेशन को और यूनिवर्सिटीज़ को सेंट्रलाइज करना, प्राइवेटाइज करना। और BJP RSS की गवर्नमेंट की एक ख़ास बात है, ये साथ साथ सेफरनाइज करना चाहते हैं। जैसे पंजाब यूनिवर्सिटी में ये एक, एक साल पहले ये एजेंडा लेके आए थे कि हम यहाँ पर एस्ट्रोलॉजी के, हम यहाँ पर इस तरह के एंशंट इंडियन जो नॉलेज है उसके कोर्सेज खोलना चाहते हैं। तो यहाँ पर सेनेटर्स ने उसका सख्त विरोध किया था कि पंजाब यूनिवर्सिटी साइंटिफिक टेम्परामेंट को प्रमोट करने के लिए बनी है, ये अंधविश्वास को प्रमोट नहीं करेगी। तो वीसी का वो एजेंडा पास नहीं हुआ था।
यूनिवर्सिटी में जो सेनेट के इलेक्शंस हैं वो जब से रद्द हुए थे, 31 अक्टूबर को इसका कार्यकाल ख़त्म हुआ था पिछली वाली सेनेट का, तो उसके बाद से ही लगातार नवंबर से ही जितनी स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं यूनिवर्सिटी में वो मोस्टली ऑर्गेनाइजेशंस मिलके इलेक्शंस करवाने के लिए बार बार बोल रही हैं। पहली बार चलो हाई कोर्ट गए कुछ सेनेटर्स, हाई कोर्ट के ऑर्डर्स आए कि जल्दी से जल्दी आप इलेक्शंस अनाउंस कीजिए, फिर इलेक्शंस अनाउंस हो गए, फिर फिर कोविड की सेकेंड वेव का बहाना बोल के फिर उसको रद्द कर दिया गया। फिर उसके बाद फिर से हाई कोर्ट के थ्रू इलेक्शंस की डेट्स आई और अभी इलेक्शंस होने वाले थे और उन इलेक्शंस को, चलते हुए इलेक्शंस को बीच में रद्द करके, मतलब थर्टीन्थ को हमें पता चलता है कि इलेक्शंस जो हैं वो रद्द कर दिए गए हैं और फोर्टीन्थ को हम लोग स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशंस प्रोटेस्ट शुरू करती हैं। एक 28 दिन का Indefinite day night sit in protest vice chancellor office के बाहर शुरू होता है, जिसके बाद 28 दिन बाद 25 दिन 25वें दिन को लेकर इन्होंने अनाउंस किया था कि हाँ सेनेट के इलेक्शंस की डेट्स आ गई हैं, जो अभी एटीन्थ को हुए हुए हैं, फर्स्ट फेज़ के इलेक्शंस हुए हैं। बेसिकली ट्वेंटी सिक्स को इलेक्शंस हुए हैं फर्स्ट फेज़ के। अब प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि पूरी इनकी जो भी BJP RSS ये वाइस चांसलर की पूरी कोशिश यही थी कि किसी भी तरह से इलेक्शंस ना हो। हमें पता चलता है कि जो फैकल्टी की इलेक्शंस हो रही हैं सेनेट की, यहाँ पे लॉ ऑडिटोरियम में हो रही थी, तो वाइस चांसलर वहाँ पे वोटिंग डालने आ रहे हैं। तो हमारा गुस्सा ये था कि जब 20 दिन हमें हो गए हैं बैठे हुए दिन रात, उनके ऑफिस के बाहर बैठे हैं, उनके घर को मार्चेस कर चुके हैं, और उसके बाद भी एक बार भी वाइस चांसलर ने आके मतलब पूछा तक नहीं, पूछना छोड़ो, इंडोर मीटिंग्स में भी कभी नहीं आई है। तो आज वोटिंग डालना इतना ज़रूरी हो गया कि वहाँ पे पता पहुँच रहे हैं। तो हम 10-15 स्टूडेंट्स वहाँ पे पहुँचे, हमने वाइस चांसलर जैसे ही आए गाड़ी से उतरे, हमने उनके खिलाफ नारेबाजी शुरू की। वो वोट डाले, बाहर निकले, अपनी गाड़ी में बैठने लगे, हमने घेरा उनसे सवाल करने, सवाल तो करना बहुत दूर की बात है, वहाँ पे हमने उनको घेरा, सवाल किए, मतलब और नारेबाजी की। फिर वो गाड़ी में बैठने लगे, हमने बैठने नहीं दिया, बाइक पे भागने की कोशिश किए, बाइक पे बच्चों ने चाबी निकाल ली, हम स्टूडेंट्स ने उनकी बाइक की, फिर वो फिर आखिरकार गाड़ी जो है अपनी लेके वहाँ से भागे हैं लिटरली। क्यों भागे हैं? क्योंकि यही कुछ ये करते हैं, सवालों के जवाब स्टूडेंट्स के हैं नहीं, कोई रीज़न नहीं था कि सेनेट के इलेक्शंस क्यों नहीं हो रहे हैं, उन्नीस दिन से स्टूडेंट्स बैठे हैं, उनकी सुनवाई क्यों नहीं हो रही है, इसीलिए बस इन्होंने भागना वहाँ पे चूज़ किया। और ये एक सितंबर की घटना है। उसके बाद आज एक महीने बाद हमें पता चलता है कि जो स्टूडेंट्स हम लोग वहाँ पे प्रोटेस्ट किया था, जिन्होंने इस वाइस चांसलर को सवाल करने की कोशिश की, मेरे और तीन और लड़के हैं, हमारे चारों के ऊपर एक महीने बाद थर्टी सितंबर को एक एफ I R lodge हो जाती है कि इन स्टूडेंट्स ने वीसी के साथ मारपीट की है। वो वीडियो पब्लिक डोमेन में है, सब लोग देख सकते हैं। उस वीडियो में किसी स्टूडेंट ने वाइस चांसलर को छुआ तक नहीं है और सीधी मारपीट की एक महीने बाद एफ I R का मतलब यही है कि वो फॉर्ज्ड है, फैब्रिकेटेड है, जानबूझ के की गई है ताकि स्टूडेंट्स डर जाएं और इनको हरास किया जा सके।
अलग अलग अथॉरिटी या एजेंसीज यूनिवर्सिटी की परफॉर्मेंस को एवेलुएट करने आते हैं, वो सारे पैरामीटर्स पर हमारी पंजाब यूनिवर्सिटी नीचे जा रही है, जबकि पंजाब यूनिवर्सिटी पूरे देश में उन चार पुरानियों यूनिवर पुरानी सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी में से एक यूनिवर्सिटी है। अब ऐसी यूनिवर्सिटी की हालत ये है कि वहाँ टीचर नहीं है, चालीस परसेंट के करीब, पैंतीस परसेंट के करीब टीचर, रेगुलर टीचर बचे हैं। रिसर्च स्कॉलर जो है उनसे पढ़ाई करवाई जा रही है, कोई जो एडहॉक टीचर हैं, कोई जो लेक्चर बेस्ड हैं, कोई जो टेम्परेरी हैं, मतलब पूरे का पूरा खिलवाड़ है।
जब टीचर जहाँ हमारी पंजाब यूनिवर्सिटी टीचर्स एसोसिएशन के सारी संस्था उनको मिलने जाती है तो इन्होंने जैसे किसानों के विरुद्ध सरकार ने मल्टी लेयर्ड एक बैरिकेडिंग करके रखी है, इन्होंने अपने घर के चारों तरफ, पहले तो अपने घर के ऊपर दो लेयर की कांटियों वाली तार लगाई बाउंड्री पर, फिर रास्तों में दो तीन लेयर करके लगाई, पांच लेयर के अंदर ये हमारे वाइस चांसलर जी रह रहे हैं। ये क्या युद्ध का मैदान है या पढ़ाई की संस्थान है? कभी भी नहीं हुआ, इमरजेंसी में नहीं हुआ, कभी किसी हालात में भी नहीं हुआ, किसी वीसी ने सपने में भी नहीं सोचा होगा कि पंजाब यूनिवर्सिटी की ये दुर्दशा हो जाएगी। स्टूडेंट नहीं है, 600 दिन तकरीबन दो साल हो गए हैं यूनिवर्सिटी बंद करके बैठे हैं, सब कैंटीन बंद कर दिया, लाइब्रेरी बंद कर, अरे लाइब्रेरी क्यों बंद किया भाई? वो तो साल में कभी तीन चार दिन बंद होती थी, किसी दिन नहीं लाइब्रेरी बंद। वो हमारा मंदिर है, वो हमारा गुरुद्वारा है। अब उसके लिए भी बड़ी हड़ताल करनी पड़ी तो लाइब्रेरी खुली। अब यूनिवर्सिटी अभी भी बड़े लार्ज स्केल बंद पड़ी है, यहाँ सत्रह हजार के करीब स्टूडेंट हैं। कितना नुकसान हो चुका है यूनिवर्सिटी का, आने वाले दस साल में भी इसकी भरपाई नहीं होएगी।
और एक मंथ के बाद वो एफआईआर रजिस्टर करी है, जो कि सरासर गलत है। अगर इनको लगता है भी ये स्टूडेंट्स के ऊपर एफआईआर दर्ज करेंगे और उनकी आवाज़ को दबा देंगे तो ये उनका वहम है। हम एक्स स्टूडेंट्स और ये सारे स्टूडेंट्स इवन के किसान आंदोलन के साथ जुड़े हुए सारे नेता नेता क्योंकि ये सारे कॉज कॉमन है। वहाँ पे जैसे फार्मर्स को तंग करने के लिए बिल बनाए गए हैं, उनकी ज़मीन छीनने के लिए बिल बनाए गए हैं, यहाँ पे सेनेट सिर्फ इसीलिए नहीं करा रहे थे ताकि ये यूनिवर्सिटी को अपने तरीके से RSS और BJP चला सके। जब ये इनकी डिमांड पूरी नहीं हुई, हमने वोटिंग का राइट अपना ले लिया, उसके बाद इन्होंने स्टूडेंट्स के ऊपर एफआईआर दर्ज कराई है। इनको हम खबरदार करते हैं, हमारे साथ सब सभी का पूरे पंजाब का सपोर्ट है। इनको चेतावनी दे रहे हैं, अगर इन्होंने इन स्टूडेंट्स के ऊपर से जो एफआईआर है जो कैंसिल नहीं करी तो हम जैसे हमने सेनेट के लिए एक धरना लगाया था, अट्ठाईस दिन चला था, उससे ज़्यादा बड़ा धरना हम आने वाले टाइम में लगाएंगे। सो इनको चेतावनी है जल्दी से जल्दी इन स्टूडेंट्स के ऊपर जो एफआईआर की है जो उनको कैंसिल करें।